Student, today is your topic lung cancer. आज हम जानेंगे कि Lungs Cancer क्या होता है, इसके काजेज क्या क्या हैं, इसका साइन सिम्टम क्या है और इसका ट्रीटमेंट क्या क्या है। तो शुरू करते हैं। देखिए इसका definition, cancer arising in the epithelium of the air passage which is characterized by uncontrolled cell growth in tissue of lungs. जो Lungs Cancer के जो सेल होते हैं ये लंग्स के हॉलो ऑर्गन जैसे कि लैरिंग्स, फैरिंग्स, ट्रैकिया, ब्रोंकाई, इसमें क्या है प्रेजेंट होते हैं। जो इसमें एपिथेलियम टिश्यू होते हैं इसमें प्रेजेंट होते हैं। एराइजिंग मतलब शुरू होते हैं या इनका ग्रोथ होना शुरू होता है। ये अनकंट्रोल्ड ग्रोथ होता है। जो ये Lungs Cancer के सेल होते हैं इनका अनकंट्रोल्ड ग्रोथ होता है। इसको हम कह सकते हैं कि जो, अ, Lungs Cancer, अ, Lungs Cancer के जो सेल एंड टिश्यू होते हैं ये लंग्स के हॉलो ऑर्गन में एराइजिंग होते हैं और इनका अनकंट्रोल्ड ग्रोथ होता है। ठीक है, तो आइए देखते हैं काजेज। इसका फर्स्ट काजेज है सिगरेट स्मोकिंग। सिगरेट स्मोकिंग करने की वजह से भी Lungs Cancer होने के चांसेस होते हैं। फिर सेकंड है COPD, chronic obstructive pulmonary disease. Pulmonary मतलब लंग्स, लंग्स से रिलेटेड कोई भी डिजीज हो इसके कारण भी, अ, Lungs Cancer हो सकता है। फिर थर्ड है इन्वायरमेंटल एजेंट। इन्वायरमेंटल एजेंट मतलब कि वातावरण, वातावरण में कई प्रकार के जीवाणु विषाणु, अ, उत्पन्न होते हैं, इसकी वजह से भी Lungs Cancer हो सकता है। फिर फोर्थ है, अ, रेडॉन गैस। रेडॉन गैस जो होती है ये जो है कि रासायनिक क्रिया में भाग नहीं लेती, ये मुक्त अवस्था में रहती है, इसकी वजह से भी Lungs Cancer हो सकते हैं। फिर आइए देखते हैं साइन एंड सिम्टम, क्या क्या चिन्ह और लक्षण दिखाई देंगे। तो रिस्पायरेटरी प्रॉब्लम क्या क्या हो सकती है उसको, पहला है प्रेजेंट कफ, जो पेशेंट है उसमें कफ प्रेजेंट होगा। फिर है डिसपनिया, डिसपनिया मतलब होता है ब्रीथलेसनेस, मतलब पेशेंट को सांस लेने में डिफिकल्टी होगी। फिर है वीजिंग, पेशेंट की जो अ-, अगर वो कुछ बोलना चाहेगा तो घड़घड़ाहट की आवाज़ आती है। फिर पेशेंट को चेस्ट पेन होता है। फिर हॉर्सनेस, हॉर्सनेस मतलब वही होता है कि घरघराहट होना, पेशेंट अगर कुछ भी बोलेगा तो उसकी आवाज़ खुल के नहीं आएगी और घड़घड़ाहट की आवाज़ आएगी। फिर देखिए सिस्टमेटिक सिम्टम क्या क्या दिखेंगे। मेलाइज होगा, मतलब उसका पूरा बॉडी पेन होगा, ये भी कह सकते हैं कि मतलब ऐंठन होगी। फिर उसके बाद फीवर, पे-, पेशेंट में फीवर प्रेजेंट होगा, उसका वेट लॉस होगा, एनोरेक्सिया होगा, मतलब पेशेंट को भूख नहीं लगती है। फिर इसके बाद आइए देखते हैं इसका डायग्नोस्टिक इवैल्यूएशन, हम किस प्रकार से इसको डायग्नोज कर सकते हैं।
फर्स्ट है सीटी स्कैन, हम पेशेंट का सीटी स्कैन कराते हैं। फिर उसके बाद स्पुटम टेस्ट, जो पेशेंट है वो उसके बलगम का हम टेस्ट कराते हैं। फिर है lymph node biopsy. Lymph node biopsy में क्या करते हैं, जहाँ भी कंप्यूटर जिस पार्ट में, जिस बॉडी आर्गन में कंप्यूटर सेल ग्रोथ होती है वहाँ का थोड़ा सा छोटा सा पार्ट कट करके हम बायोप्सी करते हैं, उसका टेस्ट करते हैं। फिर है पीईटी, इसका फुल फॉर्म पीएफटी, इसका फुल फॉर्म होता है पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट। हम जो लंग्स है उसका फंक्शन टेस्ट करेंगे कि लंग्स का फंक्शन किस प्रकार से काम कर रहा है। फिर आइए देखते हैं इसका ट्रीटमेंट। इसका फर्स्ट है सर्जिकल रिएक्शन, हम जो पेशेंट है उसको सर्जरी के थ्रू ठीक कर सकते हैं। फिर सेकंड है रेडिएशन थेरेपी, हम पेशेंट को रेडिएशन थेरेपी देते हैं। फिर है कीमोथेरेपी, हम कीमोथेरेपी में ड्रग्स का यूज करते हैं। फिर है इम्यूनोथेरेपी, पेशेंट की इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करने के लिए हम उसको इम्यूनोथेरेपी देते हैं।